Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का जो टॉपिक है वो इस बात के ऊपर है कि आपके भाग्य में क्या लिखा है, आपके भाग्य में क्या लिखा है जो कोई बदल नहीं सकता है। तो हम वही चीज़ देखने की कोशिश करेंगे कि जो मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं, आपके भाग्य में यूनिवर्स ने, डिवाइन ने क्या लिखा है, आपके भाग्य का लिखा कोई बदल नहीं सकता है। तो वही चीज़ को हम देखने की कोशिश करेंगे कि आपके भाग्य का क्या है जो आपको मिलके रहेगा। तो प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें कि जो मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं, जो इतना प्यार करते हैं मुझसे, उनके भाग्य में क्या लिखा हुआ है, क्या है उनके भाग्य में। तो प्लीज़ यूनिवर्स बताएँ कि मेरे जो प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं उनके भाग्य में क्या लिखा है, चाहे वो लव रिलेशनशिप से रिलेटेड हो या कैरियर से रिलेटेड हो या बिजनेस से या फाइनेंस से। तो प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें कि मेरे जो प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं उनके भाग्य में क्या लिखा हुआ है। ये लास्ट शफलिंग है डियर, आप लोगों को यूनिवर्स से कनेक्ट होने की ज़रूरत है। आप यूनिवर्स को याद कीजिए, तब तक मैं शफलिंग करती हूँ। ओके डियर, चलिए कार्ड्स को निकालते हैं और देखते हैं कि कार्ड्स क्या बता रहे हैं। सबसे पहला कार्ड देखते हैं। ओ माय गॉड, क्या लिखा है आपके भाग्य में। अभी जो लोग यहाँ पर मेरे साथ में कनेक्ट हैं, जो लोग वीडियो देख रहे हैं डियर, आप बहुत ज़्यादा दर्द और तकलीफ में हैं। क्या आप लोग इसी तरह की सिचुएशन में हैं? आपकी लाइफ में बहुत पेनफुल सिचुएशन चल रही है, रातों को नींद नहीं आ रही आपको, आपकी नींद किसी ने उड़ा के रखी है, चाहे वो लव रिलेशनशिप हो, चाहे वो कैरियर हो। देखिए कैरियर की बात करिए, फाइव ऑफ पेंटिकल्स आ गया है, तो यहाँ पर ऐसा कुछ हुआ है कि आपके कैरियर में कुछ ऐसी प्रॉब्लम चल रही है, हो सकता है फैमिली में कुछ फाइनेंशियल इशू चल रहा है, जहाँ पर आपका चैन सुकून सब कुछ छिन सा गया है। कहीं ना कहीं आप बहुत बेचैन हो चुके हैं, रातों को सो नहीं पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं। डियर, आप अभी इन सब सिचुएशन से गुजर रहे हैं। ये मैं सिर्फ सिचुएशन बता रही हूँ। ओके डियर, मैं भाग्य में क्या लिखा है वो आपको बाद में क्लियर करूंगी, पहले आप सिचुएशन को समझ लीजिए कि क्या आपकी सिचुएशन में ये सिचुएशन चल रही है। अगर आपको ये सिचुएशन रेजोनेट करती है तो आप आगे की तरफ बढ़िए, वरना स्किप कर दीजिएगा। ओके डियर, दूसरा वीडियो देख लीजिएगा जब मैं नेक्स्ट टाइम बनाऊंगी तो। डियर, आपके लाइफ में कोई तो पार्टनर ऐसा है जिससे आप बहुत प्यार करते हो, बहुत ज़्यादा आप प्यार करते हो, और ये रिलेशनशिप आपका और उनका इस तरह का दिख रहा है। वो सोलमेट कोई तो है आपकी लाइफ में जिससे आप बहुत प्यार करते हैं। डियर, यहाँ पर कुछ बातचीत हो सकती है किसी तरह को लेके, मैं आपको बताऊंगी कि ये कार्ड्स क्या बता रहे हैं और यहाँ पर क्या है, आपके भाग्य में क्या लिखा है। हम्म भाई यहाँ पर किंग आया है, तो यहाँ पर ये भी लिखा है आपके भाग्य में कहीं ना कहीं कि बहुत लोग ऐसे हैं जो आपसे ज्वेलस हैं, जो आपकी तरक्की से जलते हैं, जो लोग आपको पीछे की तरफ धकेलते आए हैं। कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में ऐसे इन्वॉल्व हैं, इतना ये सब मैं बता रही हूँ ना, ये आपके भाग्य में लिखा हुआ था जो आपने अभी तक फेस किया होगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं आपकी लाइफ में जिन्होंने आपके भाग्य में ऐसी हरकतें करी होंगी, जिन्होंने आपको पीछे की तरफ धकेला है। जब भी आप तरक्की की तरफ बढ़े होंगे इन्होंने आपको नीचे लाया होगा। और डियर ये आपसे बहुत इस तरह की बातें करते होंगे कि इनकी बातों से आपका दिल बहुत हर्ट हुआ है कहीं ना कहीं। वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। ये पास्ट की बातें मैं आपको बता रही हूँ। बहुत दिल टूटा है डियर आपका, बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में रहे हैं और बहुत दुखी रहे हैं, बहुत दुख के साथ आपने ये जीवन को जिया है। आपकी तकलीफ़ें, आपका दर्द मुझे यहाँ पर बयां हो रहा है कि आप किस दर्द से डील करके आ चुके हैं डियर। आपने बहुत हिम्मत दिखाई है, अभी तक आपके अंदर बहुत पावर, हिम्मत रही है, नहीं तो इतना दर्द, इतनी पेनफुल सिचुएशन का सामना करना हर इंसान की बात नहीं होती है। लेकिन आपके अंदर वाकई में बहुत स्ट्रेंथ है, बहुत ज़्यादा पावर है मेरे व्यूअर्स। आपने बहुत कुछ सहा है अपनी ज़िंदगी में, मैं समझ सकती हूँ ये बात तो। और डियर the fool की एनर्जी है, the fool का कार्ड यहाँ पर निकला है। नेक्स्ट कार्ड है एम्प्रेस, है ना, एम्प्रेस है। उसके बाद में नेक्स्ट कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स। आप हमेशा अपने जीवन को कोसते रहते हैं, कहीं ना कहीं ये सोचते रहते हैं कि यार मेरी ही ज़िंदगी क्यों, मेरे ही साथ क्यों, यार ये मेरी, मेरा, मेरा, ये छोड़ दो, इसको है ना अपनी ज़िंदगी से निकाल के फेंक दो। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। मैंने कहा ना, आपका भाग्य का लिखा कोई नहीं बदल सकता है सिवाय आपके, आपके कर्मों के अलावा आपके भाग्य का लिखा कोई भी नहीं बदल सकता है। यहाँ पर नेक्स्ट कार्ड है पेज ऑफ सोर्ड्स। तो डियर सारे कार्ड्स यहाँ पे निकल चुके हैं और बॉटम की एनर्जी मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पर जो निकली है वो है टू ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। तो टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है डियर यहाँ पर। चलिए साइन मैं आप लोगों को बता देती हूँ, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. तो ऑलमोस्ट हमारे पास में पूरे साइन हैं। लियो जो है वो थोड़ा हैवी दिख रहा है। और डियर बात करी जाए आपके, आपको आपके भाग्य में क्या लिखा है जो आपको मिलके ही रहेगा, ठीक है। भाग्य का लिखा कोई बदल नहीं सकता है डियर। क्या लिखा है आपके भाग्य में, आने वाला वक्त क्या बताएगा, अभी मैं आपको वो बताती हूँ कि आने वाला वक्त में देखेंगे आपके भाग्य में अभी दर्द है, अभी तो आप बहुत ज़्यादा दर्द से डील कर रहे हैं, कहीं ना कहीं तकलीफ में हैं आप, क्योंकि आप ज़रूरत से ज़्यादा दूसरों के लिए जीते आए हो, जीते आए हो ना, आपका नेचर ऐसा है, आप दूसरों की परवाह करते आए हो, आपको अपनी खुशी से ज़्यादा दूसरों की खुशी, दूसरों की फिक्र ज़्यादा होती है मेरे व्यूअर्स। आप अपनी ज़िंदगी से ज़्यादा दूसरों के लिए जिए हो। और यहाँ पर यही दर्द की वजह दिख रही है मुझे कि आपके भाग्य में अभी दर्द है, तकलीफ़ है, क्योंकि आप ज़रूरत से ज़्यादा दूसरों के लिए जीते हो, ज़रूरत से ज़्यादा आपकी अच्छाई जो है ना उसका फ़ायदा उठाते हैं ये लोग बाग। आपको कभी अच्छा नहीं मिला है, आपने जितना लोगों के लिए किया है ना, आप अच्छा भी करते हो तो आपको बुराई ही मिलती आई है। आज तक आपने जो भी कुछ किया है आपके भाग्य से, वो सब कुछ आपको ऐसा लगता है कि आप किसी का कितना भी अच्छा कर लो, लोग बाग आपको आखिर में बुरा कह के ही जाते होंगे। मुझे ये फील हो रहा है डियर, आपने बहुत दुख उठाए हैं, आपने बहुत रोए हैं, बहुत ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन का सामना किया है, ऐसे दर्दों का सामना आप कर चुके हैं, ऐसे सिचुएशन का सामना आप कर चुके हैं कि टूट के बार बार बिखरे हैं, कहीं ना कहीं अपने ही सवालों में आप घिरे हैं बार बार। अब आपने अपने जीवन में बहुत कुछ ऐसा किया है कि अपने हिस्से की खुशी तक अपने दोस्तों को दे दी, अपने दूसरों के लिए किया है आज तक बहुत कुछ, ठीक है। देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि आपने अपनी इच्छाओं का गला भी घोटा है, आपने अपनी इच्छाओं को मारकर, ठीक है, अपनी इच्छाओं को मारकर आपने अपने बहन भाई या आपने अपने लोगों के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए कुछ चीज़ें त्याग कर दी थी और डियर उसका आपको अच्छा सिला नहीं मिला, आपको उसका बिल्कुल भी अच्छा सिला नहीं मिला, बल्कि एक वक्त आया कि आपको वहाँ पर बुराई ही मिली है कि आपने ऐसा किया है। हो सकता है कि सिचुएशन किसी से रेजोनेट करे, पर डियर आपको अच्छा करने पर कभी भलाई नहीं मिली है, आपके साथ में बुरा ही हुआ है। लोग बागों ने आपके अंदर कमियां ही निकाली है कि आपके कारण ही आज वो दुखी हैं। जब उन्होंने किया तब उन्होंने ऐसा नहीं बोला, लेकिन जब उनका काम निकल गया, सब कुछ हो गया, अच्छा चल रही थी लाइफ, तब उन्होंने आपको बुरा नहीं कहा, लेकिन जहां बुरा वक्त शुरू हुआ तो वहां पर आपको जिम्मेदार ठहराने लगे वो लोग बाग। आपने अपने हिस्से तक की खुशी दे दी थी डियर कुछ लोगों को। मुझे यहाँ पर क्लियर दिख रहा है कि आपने अपने जीवन के वो पल लोगों को दिए हैं जहाँ जो पल कभी लौट के नहीं आ सकते, वो समय आपने दिया है जो समय कभी लौट के नहीं आएगा। लेकिन आपको इसका क्या मिला? कोई सिला नहीं मिला। आपको सिर्फ मिली तो क्या मिली? गद्दारी। आपको मिला तो मिला, क्या मिला? सिर्फ चीटिंग मिली है, धोखा मिला है डियर, ठीक है। खुद दर्द में रह रहे हैं आप, आप खुद अपने लिए दर्द सिचुएशन उसमें रह रहे हो। आपका दिल बहुत लोगों ने तोड़ा है डियर, आपके दिल के साथ बहुत लोगों ने खिलवाड़ किया है। आप अपने दर्द में अकेले हो, आपका कोई साथी नहीं है। आप सिर्फ अपने दर्द, अपने दुख को अकेले ही सहन करते हो, किसी से शेयर भी नहीं करते हो। यहाँ पर मुझे इस तरह का दिख रहा है, आपका दिल बहुत लोगों ने तोड़ा है ना, आप अपने दर्द में अकेले तो रहते हो, ठीक है, घुट रहे हो डियर, अंदर ही अंदर आप अपने अंदर ही अंदर घुटते चले जा रहे हो। आप जो है ना, आपने अपनी लाइफ में कुछ ऐसा करा है, कुछ ऐसा सहा है कि जो सहन से बाहर था, सहन शक्ति से बाहर था डियर। आपने हमेशा पैसों से भी दूसरों की मदद की है, बल्कि जबकि जहाँ पर लोग बाग पैसों के बारे में हज़ार बार सोचते हैं दूसरों पे खर्च करने से पहले। लेकिन मेरे व्यूअर्स, आपने कुछ लोगों की हेल्प करी है फाइनेंशियली, उनकी हेल्प करी है, हो सकता है अपने लवर्स की हेल्प करी हो, हो सकता है अपने फ्रेंड्स की हेल्प करी हो, पर डियर आपको उसका सिला अच्छा नहीं मिला। आपको मैं बता दूँ कि आपने जिन लोगों की मदद करी थी वो लोग आपकी पीठ में खंजर घोंप के चले गए, आपकी लाइफ को बर्बाद करके चले गए। आज आपकी फैमिली में पैसों की कुछ प्रॉब्लम चल रही है, कुछ ना कुछ फैमिली इशू चल रहा है और फैमिली में बहुत ज़्यादा पैसों की दिक्कतें चल रही है और आप उस दिक्कतों के कारण आप स्ट्रेस ले रहे हो। मैंने कहा ना, क्योंकि आपको दूसरों की परेशानी से बहुत फ़र्क पड़ता है, दूसरे को आप दुख दर्द में नहीं देख सकते हो। हाँ, खुशी के कोई पल होंगे तो आपको बहुत खुशी मिलती है, आप उसमें नहीं जाओगे, लेकिन अगर कोई दुख में है और दुख में उसको हेल्प की ज़रूरत है तो आप जाकर उसकी हेल्प ज़रूर करते हो, जितना आपसे बन सकता है आप अपनी तरफ से उसकी पूरी हेल्प करते हो। और आप सोचते हो कि क्यों आपकी लाइफ में ये बुरा समय आता है। आप बार-बार यही चीज़ें सोचते रहते हो कि आपकी लाइफ में ये सिचुएशन क्यों आती है, क्यों आपकी लाइफ में बार-बार वही समय आ जाता है, मेरे ही लाइफ में ऐसी सिचुएशन क्यों है, मेरे ही साथ ऐसा क्यों होता है, क्यों अच्छा नहीं होता मेरी लाइफ में। आप कभी-कभी बहुत कुछ सोचने लगते हो, आप सब छोड़कर दूर जाना चाहते हो डियर। अभी आपकी इमोशनल लेवल पे मैं एनर्जी को देखूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप इमोशनली किसी से दूर जाना चाहते हो। आप चाहते हो कि सब कुछ छोड़ दें और किसी ऐसी जगह पर चले जाएँ जहां आप सुकून से रह पाएं। इमोशनली डिस्टेंस मेंटेन करना चाहते हैं डियर आप। कहीं ना कहीं इमोशनल तरीके से आप ये जो मैं दिक्कत है, ये जो इमोशनल तरीके से जो डिस्टेंस आया ना, उसमें आप ये चाह रहे हैं कि आप दूर भाग जाएं, मेंटेन करना चाहते हैं। कहीं ना कहीं आप अब आगे बढ़ना चाहते हैं, अकेले, सिर्फ अकेले ही बढ़ना चाहते हैं, क्योंकि आप अब किसी के प्यार में धोखा नहीं खाना चाहते हैं। आप प्यार में धोखा खा चुके हैं डियर, अब आपको यकीन नहीं हो रहा है अपने प्यार पर। आप जिससे प्यार करते हो ना, उस इंसान ने शायद आपको धोखा दिया है। अगर धोखा नहीं भी दिया है तो हो सकता है किसी ने उनके साथ में ऐसा कुछ कर दिया है या फिर उनको कहीं बांध दिया है, उनको कहीं अटैच कर दिया है। ऐसा कुछ तो हुआ है उनकी लाइफ में कि वो पार्टनर आपसे दूर हो गया है। आप जिससे प्यार करते हो ना, उस इंसान ने भी आपको दर्द देने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। कुछ लोगों की लाइफ में ऐसे कुछ पार्टनर इन्वॉल्व हैं जिन्होंने आपको दर्द देने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। आप किसी का प्यार नहीं चाहते हैं अब अपने जीवन में। आप सिर्फ और सिर्फ ये चाहते हैं कि जहाँ पर भी है वो अच्छा रहे। बस आप अभी दिल से ये चाह रहे हैं कि आप सुकून से रह पाएं।
आपको किसी के प्यार की ज़रूरत नहीं है। दिल टूटा है डियर, आपका दिल टूटा है, आपको ठेस पहुँची है कहीं ना कहीं, आपके अपनों ने गिरा कर रखा है आपको। आपके अपने जो थे ना, जिनको आप अपने माना करते थे, बहुत ज़्यादा विश्वास किया करते थे, कुछ फैमिली मेम्बर्स थे, कुछ ऐसे लोग आपकी लाइफ में इन्वॉल्व थे जिन्होंने आपको नीचे गिरा दिया है। डियर, ऐसा लग रहा है कि उनको आपको नीचे देखकर बहुत खुशी होती है, ठीक है। ऐसा व्यवहार कुछ लोगों ने आपके साथ किया है कि आपको अच्छी पोस्ट मिली होगी, अच्छी पोस्ट से आपको उन लोगों ने नीचे गिरा दिया होगा। हालाँकि वो आपके अपने ही थे, पर डियर अपना बन के उन्होंने आपके साथ में चाल चली है, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट करी है। देखिए, आपके लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, अभी की बात बता रही हूँ। पास्ट में आपने कुछ भी अच्छा नहीं सहा है, आपको हमेशा धोखेबाज लोग मिले हैं, हमेशा आपको चीट करने वाले लोग मिले हैं, जिन्होंने आपके मन में आ, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया। आपका मन जो है ना थक गया है उन लोगों के लिए, आपके मन में उन लोगों के लिए नफरत हो गई है। आप अब उन लोगों के लिए बिल्कुल भी love फील नहीं करते हैं डियर, कहीं ना कहीं आप टूटे हैं, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि आप बहुत ज़्यादा टूटे हैं। और तो और डियर यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि देखिए, आपके भाग्य में, आपके भाग्य में क्या है, आपके भाग्य की बात करी जाए तो आपके भाग्य में सबसे अच्छा कार्ड यहाँ पर मुझे दिख रहा है वो है सोलमेट का कार्ड। और सोलमेट का कार्ड यही बता रहा है कि आपके यूनिवर्स ने, डिवाइन ने आपके नसीब में, आपके भाग्य में एक ऐसा सोलमेट लिख रखा है जिसका आना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है और वो आपके भाग्य में आके रहेगा। भले ही आप लोगों के बीच में अभी डिस्टेंस है, अभी आप लोगों के बीच में दूरियाँ हैं, अभी आप लोगों के बीच में कुछ गैप आ गया है, कुछ इतना ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस हो गया है, भले ही आप दोनों एक दूसरे से दूर हैं, अगर आप उनसे प्यार करते हैं, वो भी आपसे प्यार करती हैं, तो डियर आप दोनों जो सोलमेट है ना, जो सोलमेट कनेक्शन है, वो आपका सोल पार्टनर जो है वो आपकी लाइफ में आके रहेगा। आपका सोल लाइफ पार्टनर आ रहा है आपके जीवन में, पहले से ही आपके भाग्य में उसे लिख दिया गया है। कहीं ना कहीं आप जिससे प्यार करते हैं ना, वही आपको मिलने वाला है। वेट वेट वेट, देखिए यूनिवर्स ने, डिवाइन ने उसी से आपको जोड़ के रखा है। कहीं ना कहीं वो आपके लिए ही बना है, आप उसके लिए ही बने हैं। आपकी शादी उसी इंसान से होने वाली है जिससे आप प्यार करते हैं, जिसको आप अपने जीवन का सोलमेट मानते हैं और जिसके साथ में आप सोल कनेक्शन फील करते हैं। देखिए, आपका एक वो सोलमेट है और किसी ना किसी तरीके से वो आपके जीवन में जुड़ के रहेगा, भले ही चाहे सिचुएशन कुछ भी हो, ठीक है। पर कुछ दूरियाँ हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों के रिश्ते में कुछ दूरियाँ हैं। इतनी आसानी से ये पार्टनर आपको नहीं मिलेगा डियर, क्योंकि जब आप दोनों का मिलन लिखा होगा ना, तभी आपका पार्टनर आपके लाइफ में आएगा, तभी आपके पार्टनर जो है आपके भाग्य में आएँगे, तो आपके भाग्य में आपका प्यार ही आएगा डियर, और कोई नहीं आ सकता। अगर आपकी ज़बरदस्ती कहीं रिश्ता कर दिया गया है या रिश्ता हो जाता है या जोड़ दिया जाता है, तो मैं बताऊं आपको कि आपका रिश्ता वहाँ नहीं चलेगा, आपका पार्टनर ही आपकी लाइफ में आएगा, क्योंकि आपके भाग्य में उसे लिख दिया गया है। कोई और आपकी लाइफ में इंटर नहीं हो सकता, क्योंकि आपकी और उनकी सोल जो है वो कनेक्ट हो चुकी है डियर। और डिवाइन की तरफ से ये संदेश है कि आपका सोलमेट आपकी लाइफ में आएगा। बहुत जल्द आप में से काफ़ी लोगों का पार्टनर जो है, जिनसे आप लव करते हैं, भले ही कितनी प्रॉब्लम क्यों ना हो, वो आपकी लाइफ में इंटर हो जाएगा। रुकावटें कितनी भी क्यों ना हो डियर, आपके भाग्य में वो लिखा हुआ है। आपका पार्टनर जो है ना, आपके भाग्य में लिखा हुआ है, वो आपको मिलके रहेगा। वो चीज़ें आपके भाग्य में होके रहेंगी जो आपके भाग्य में लिखा हुआ है। डियर, यहाँ मुझे लग रहा है आपके भाग्य में बहुत प्यारा सोलमेट लिखा है, बहुत प्यारा सोलमेट है। हो सकता है कि आप जिससे प्यार करते हो वो बहुत लविंग सा हो, बहुत केयरिंग सा हो, वो आपकी बहुत केयर करता हो, इस तरह का कुछ हो सकता है। और आपके भाग्य में अपनों से ज़्यादा अपने दोस्तों का सहारा आपको मिलने वाला है। आपके अपने लोग इतना सहारा नहीं देंगे, आपके अपने आपको इतना सपोर्ट नहीं करेंगे जितना कि आपके फ्रेंड सर्कल के लोग आपको सपोर्ट करेंगे। आपके हर अच्छे बुरे समय में ये लोग आपका साथ देने वाले हैं, हर तरह की हेल्प ये आपकी करेंगे डियर। आपके दोस्त आपके लिए अपनी जान तक दे सकते हैं। कहीं ना कहीं आपके दोस्त जो हैं एक पूरी तरह से लॉयल रहने वाले हैं, इतना सपोर्ट आपको करेंगे आपके फ्रेंड्स कि आप खुद ही सोचेंगे कि आपके नसीब में कितने प्यारे दोस्त लिखे हुए हैं, आपके भाग्य में कुछ अच्छे दोस्त भी लिखे हुए हैं। आपको भरोसा सोच समझ कर करना है, ऐसा नहीं कि आंख मूंद कर आप भरोसा करें, क्योंकि अच्छे दोस्त हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी आपके लिए अच्छे होंगे। तो डियर आपको सोच समझ के फैसला लेना है।
देखिए, आपके जीवन में कुछ लोग ऐसे इन्वॉल्व थे जिन्होंने आपको बहुत ज़्यादा तोड़ा है, बहुत ज़्यादा रुलाया है, बहुत ज़्यादा गिराया है आपको। आप जब भी तरक्की की तरफ बढ़े हैं ना तो आपको गिराया है। आप गिर गिर के आ, सीखे हो कि आपको सही गलत की पहचान परख हो गई है डियर कि कौन सी चीज़ आपके लिए सही है, कौन सी चीज़ आपके लिए गलत है। ये चीज़ मुझे दिख रही है। आप अब पावर और स्ट्रेंथ में आओगे, ठीक है। तो आपकी पावर जो है कहीं ना कहीं आपके अंदर आने वाली है, आपके अंदर स्ट्रेंथ आने वाली है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए ना किंग ऑफ वॉन्ड है, तो ये किंग ऑफ वॉन्ड जो है ये यही बता रहा है कि आप अब राज करने वाले हो, आपके नसीब में राज्य योग लिखा हुआ है। अगर अभी तक आप दूसरों के इशारे पे नाचते थे, आप अभी तक दूसरों की बातें सुना करते थे, दूसरे लोग आप पर हुक्म चलाते थे, तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि आपका राज्य योग शुरू होने वाला है। स्ट्रेंथ में आओगे डियर, आप स्ट्रेंथ आपके अंदर आ जाएगी। आप ऐसी पोस्ट पर पहुँच सकते हो जहाँ आप सबको हैंडल करोगे, अपने इशारों पर नचा सकते हो डियर सबको। आपको कोई तो पावर बहुत जल्द मिलेगी, बहुत जल्द आप पावर में आने वाले हो। भविष्य भी आपका अच्छा रहने वाला है डियर। कहीं ना कहीं जो भविष्य है ना आपका वो बहुत सुनहरा होने वाला है, बहुत अच्छा होने वाला है आपके लाइफ में। आप हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त करोगे, आप हर क्षेत्र में बिना मेहनत के तरक्की की तरफ बढ़ते चले जाओगे। अभी तो आप जितनी मेहनत कर रहे थे उतना आपको फल नहीं मिला है। पास्ट में आप मेहनत करते चले जा रहे थे पर डियर आपको नीचे ही गिरना पड़ रहा था, कहीं ना कहीं आपका भाग्य आपको नीचे की तरफ धकेल रहा था। लेकिन अभी आपके सितारे जो हैं गर्दिश में दिख रहे हैं कहीं ना कहीं, और कहीं ना कहीं आपका सुनहरा वक्त शुरू हो गया है। कहीं ना कहीं ये भी दिख रहा है कि आपका राज्य योग शुरू हो गया है। आपकी कुंडली में ऐसा भाग्य लिख दिया गया है कि आपकी लाइफ में कुछ अच्छा समय शुरू होने वाला है। आप सबको मैन सबको मैनेज कर पाएंगे, कहीं ना कहीं आप सब क्षेत्र में अपनी तरक्की की तरफ बढ़ेंगे। अगर आप किसी बिजनेस को लेकर कोई काम करेंगे तो डियर आपको उस बिजनेस में तरक्की मिलेगी। आप अगर किसी क्षेत्र में सफलता प्राप्त करोगे डियर, तो ये चीज़ें दिख रही है कि आपको बहुत हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी आपको। जो लोग आपका मजाक बनाते थे ना, वही लोग आपसे मदद मांगेंगे डियर, वही लोग आपके समक्ष आकर माफ़ी मांगेंगे, आपसे मदद मांगेंगे। बहुत हिम्मत के साथ आप आगे बढ़ोगे, ठीक है।
रख दो ना। बहुत हिम्मत के साथ आप आगे बढ़ोगे डियर, और आपकी लाइफ में बहुत अच्छा समय शुरू होगा, बहुत अच्छा समय। मैंने कहा ना राज्य योग, आप समझ सकते हो राज्य योग का मतलब क्या होता है। आप एक ऐसी गद्दी पे बैठ जाओगे, आप ऐसे जगह पे विराजमान होने वाले हो जहाँ पर आपकी लाइफ में दस लोग आगे पीछे घुमा करेंगे, दस लोगों के नी, दस लोग आपसे बातें करेंगे और आप उनके ऊपर हुक्म चला रहे हो। एक तरह से आप अपनी पावर दिखा रहे हो, आप अपनी स्ट्रेंथ दिखा रहे हो, वो आपके नसीब में लिखा हुआ है, वो भाग्य जो है आपके हाथ में आ रहा है। अब मान लीजिए कोई महिलाएं हैं तो वो बोलेंगे कि हम तो कहीं जा ही नहीं रहे हैं, है ना, हम, हम कहीं जॉब ही नहीं कर रहे हैं या हम कुछ नहीं कर रहे हैं। कई लोग नहीं करती हैं, हाउसवाइफ होती हैं, तो उनके नसीब में कुछ ऐसा होने वाला है कि आप अपने घर की पूरी तरह से मालकिन बन जाएंगी और डियर पूरी अथॉरिटी, पूरी पावर जो है, चाबियां जो है, वो सब कुछ आपको मिलने वाला है। आपको भी अचानक से ऐसा लगने वाला है कि ये सब क्या हो गया है, आपकी लाइफ में अचानक से ये कैसा मोड़ आ गया है। आप वहाँ की किंग बन जाएंगी, क्वीन बन जाएंगी, है ना, आप वहाँ की क्वीन बन जाएंगी, कहीं ना कहीं रानी बनकर आप राज्य करेंगे, आप जो चाहेंगे वही होगा, आपके, अ, लोग बाग प्रसन्नता करेंगे, बहुत ज़्यादा तारीफ़ें की जाएगी आपकी। जो लोग आपका मजाक बनाते थे ना, वही लोग आपसे मदद मांगेंगे कि थोड़ा सा आप मेरी हेल्प कर दीजिए, थोड़ी सी आप मेरी मदद कर दीजिए, वो चीज़ हो सकती है। बहुत हिम्मत के साथ आपको आगे बढ़ने, बढ़ने की ज़रूरत है और आप आगे बढ़ोगे भी। आपका कैरियर अच्छा होने वाला है डियर। अगर आपके कैरियर में बहुत प्रॉब्लम चल रही थी, आप फाइनेंस को लेके बहुत परेशान थे, आपने काफ़ी टाइम फाइनेंस के लिए अपनी लाइफ को बर्बाद किया है, तो आपको मैं बता दूं कि आपका कैरियर जो है बहुत जल्द अच्छा होने वाला है। आपके कैरियर में तरक्की मिलने वाली है, आपको हंड्रेड परसेंट सक्सेस मिलेगी। बिजनेस अच्छा हो सकता है डियर, आपका बिजनेस से रिलेटेड जो भी आप काम करेंगे उसमें भी आपको तरक्की मिलेगी। आप, अ, किंग की तरह राज्य करने वाले हो डियर, बिजनेस भी अच्छा हो जाएगा। सब लोग आपके आगे पीछे घूमेंगे, आपको किंग की तरह देखेंगे डियर। आपको देख सब लोगों के पैरों तले जमीन खिसक जाएगी और अचानक आपका भाग्य आपको सब कुछ देगा। आप खुद अपने नसीब को देखकर, अपने भाग्य को देखकर अचंभित रहने वाले हो कि ये आपके भाग्य ने अचानक से क्या फेर बदल कर लिया है, ये अचानक से क्या हो रहा है, जो आपका नसीब इतना गुड लक जो है, आपका भाग्य जो है आपको कहाँ ले आया। आपको ये महसूस होगा डियर, मेरी बातें आपको याद आएगी कि आपका भाग्य जो है आपको कहाँ ले आया, कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं आप, और आपका भाग्य आपको बहुत तरक्की की तरफ ले जा रहा है। अभी तक आपने बहुत कुछ सहा है, अभी तक आपकी परीक्षा चल रही थी, कहीं ना कहीं यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है आपकी परीक्षा ले रहा था कि आप कितना सहन कर सकते हो, आप कितना सब्र कर सकते हो अपनी ज़िंदगी में। और डियर आप उस परीक्षा में पास हुए हो, आपने यूनिवर्स का, डिवाइन का दिल जीत लिया है कहीं ना कहीं, और अब आपका जो बोया हुआ था वो आपको मिलने वाला है। जो भी आपने बोया था वो आपको अच्छी तरह से मिलने वाला है, क्योंकि आपने सब्र रख कर, यूनिवर्स पे विश्वास रख कर आप हमेशा दूसरों का अच्छा ही करते आए। बुरे वक्त में भी आपने कभी किसी का बुरा नहीं का चाहा, आपने बुरे वक्त में भी कभी किसी के साथ में फ्रॉड करने की नहीं सोची। आप चाहते तो आपके पास में बहुत पावर थी, आप चाहते तो दूसरों की चीज़ों पे राज कर सकते थे, पर डियर आपने सिर्फ और सिर्फ अपनी चीज़ों के बारे में ही सोचा है। देखिए अचानक आपका भाग्य आपको सब कुछ देगा। आप अपने आपको जो कोसते हैं ना, बुरा भला कहते हैं कि गलत है, आपका भाग्य बहुत बेकार है, तो डियर मैं आपसे यही कहूँगी ये मत बोला कीजिए। आप ये बोलिए कि आपका भाग्य जो है आपको तरक्की की तरफ ले जा रहा है, आपका भाग्य जो है एक सुनहरे अवसर की तरफ आपको लेके जा रहा है। आपने जो बोया है ना वही आपको मिलेगा। राजयोग आपके भाग्य में लिख दिया गया है, जहाँ भी आप हाथ डालोगे वहाँ पर आपको तरक्की मिलेगी। डियर आपकी लाइफ जो है बहुत ही अच्छी होने वाली है, आपका हर एक पल अच्छा गुजरेगा, कहीं से भी खाली नहीं लौटेंगे आप। चाहे आप किसी भी क्षेत्र में चले जाएं, चाहे बिजनेस हो, चाहे कैरियर हो, चाहे आपकी लाइफ ही क्यों ना हो, लव लाइफ ही क्यों ना हो, कहीं से भी खाली नहीं लौटेंगे आप। हर जगह से आपकी झोली भर देगा ये यूनिवर्स, हर तरह से आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आ जाएगी। रिलेशनशिप को लेकर आपकी ज़िंदगी में एक नई शुरुआत होगी, एक नए सिरे से आप आगे बढ़ोगे। डियर मैंने कहा ना, आपका सोलमेट आपकी ज़िंदगी में शामिल हो जाएगा। और डियर आप दोनों का प्यार जो है, अब की बार अगर आप कनेक्ट होंगे अपने पार्टनर से तो आप दोनों का प्यार जो है ना बहुत ज़्यादा अच्छा रहने वाला है, love बहुत रहने वाला है, दोनों के बीच में रिलेशन बहुत अच्छा रहेगा, दोनों ही के बीच में अंडरस्टैंडिंग बहुत रहने वाली है, एक दूसरे को समझेंगे भी। और डियर यहाँ पर अगर आप मिलोगे तो अब अलग होने के लिए नहीं मिलोगे, अब सिर्फ मिलोगे तो मिलोगे एक होने के लिए। रीयूनियन होगा डियर, आप में से काफ़ी लोगों का रिलेशनशिप को लेकर एक नई शुरुआत होगी। आज आपकी परीक्षा जो थी वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो रही है, परीक्षा के दौर से आप बाहर निकलोगे और एक नए लाइफ की तरफ आप कदम बढ़ाओगे। देखिए डिवाइन जो है, ऊपर वाला जो है, आपको सारी खुशियों से नवाजेगा, कहीं ना कहीं सारी खुशियां आपकी लाइफ में आएगी। आपकी सारी इच्छाएँ पूरी होगी और कहीं ना कहीं आप आगे की तरफ बढ़ोगे, आपके दिल की तमन्ना पूरी होने वाली है डियर। आज जो सिचुएशन है ना आपकी लाइफ की, जिस भी तरह की सिचुएशन है, आप इतनी दर्द में हैं, पेनफुल सिचुएशन में, आप अपने पार्टनर से बात करना चाहते हैं, पार्टनर बात नहीं कर रहा है, ब्लॉक करके रखा है, ये जो भी सिचुएशन चल रही है ना आज आपकी, वो ऐसा दिख रहा है कि ये एक बुरा वक्त है। बुरा वक्त बहुत जल्द कट जाएगा और अच्छा समय शुरू होने वाला है। लाइफ में बहुत कुछ रुका हुआ था, वो सब कुछ आपकी तरफ तेजी से बढ़ेगा। जो चीज़ें रुकी हुई थी, जो चीज़ें रुकी हुई थी वो बहुत तेज़ी से आपकी लाइफ में आएगी। आपकी लाइफ में अबेंडेंस आ सकती है, आपका भाग्य चमकने वाला है, ठीक है। भाग्य का लिखा आपका कोई नहीं ले सकता है। देखिए आपके रिलेशन पे यूनिवर्स की डिवाइन की ब्लेसिंग है, कहीं ना कहीं वो ब्लेसिंग यहाँ पर दिख रही है। आपके भाग्य का लिखा कोई बदल नहीं पाएगा डियर। आप अब नहीं झुकोगे, समय चाहे कैसा भी हो, आप अब नहीं झुकोगे। आपके अंदर स्ट्रेंथ आने वाली है, पावर आने वाली है डियर। आप जो रोते रहते थे वो अब आप रिलीज करना चाहते हैं, अब आप रोएंगे नहीं, है ना। ओके डियर, तो ये है आपके भाग्य का लेखा जोखा कि आपके भाग्य में ये सब चीज़ें होके रहेंगी।